Hello friends, welcome to my YouTube channel ANTRIKSH VAISHNAV. So आज की इस फर्स्ट वीडियो ऑफ ANTRIKSH VAISHNAV में हम डिस्कस करने वाले हैं मीट्रॉइड्स एंड एस्ट्रॉइड्स के बारे में। So what are meteoroids and asteroids? Meteoroids और एस्ट्रॉइड्स ऐसे छोटे छोटे पत्थर होते हैं जो हमारे solar system out in the universe में होते हैं। ये छोटे छोटे पत्थर किसी प्लैनेट या फिर किसी मून के कोलाइजन में हुए छोटे छोटे पीसेस हैं, उसे ही हम मीट्रॉइड्स और एस्ट्रॉइड्स कहते हैं। एस्ट्रॉइड्स और मीट्रॉइड्स में बहुत सारे बहुत सारे फ़र्क हैं। जैसे कि एस्ट्रॉइड्स अगर धरती की ओर आ रहे हैं तो हमें पहले से ही पता चल जाता है, पर मीट्रॉइड्स आने का पता हमें नहीं चल जाता। That is the difference between meteoroids and asteroids. So हम कुछ रोमांचक मिस्ट्रीज लर्न करते हैं इसके बारे में। आपने कभी अंतरिक्ष की ओर देखते हुए एक टूटते तारे को देखा है? एक तारा जो हिलता है, टूट कर आता है, उसे हम टूटता तारा कहते हैं। पर ऐसा कुछ चीज मेरे भाई एग्जिस्ट ही नहीं करता इस यूनिवर्स में। ये टूटता तारा जो हम कहते हैं वो असल में एस्ट्रॉयड है। छोटे एस्ट्रॉयड जो हमारे धरती के एटमॉस्फेयर में एंटर होके राख बन जाते हैं, तभी वो हमें बहुत लाइटनिंग रूप में दिख जाता है guys. That is the meaning of asteroids. So meteoroids के बारे में एक फैक्ट बताओ कि मीट्रॉइड्स भी कुछ टूटते तारे हो सकते हैं। Meteoroids also can be some lightning stars. क्यों बताओ? क्योंकि हमेशा हमारे सोलर सिस्टम में एस्ट्रॉइड्स ही तो नहीं होते, कभी कभार मीट्रॉइड्स होते हैं, कभी कभार एस्ट्रॉइड्स होते हैं। ये दोनों टूटते तारे के रूप में आकर हमारी धरती के एटमॉस्फेयर में एंटर करते हैं। पर आप सोच रहे होंगे फिर हम कैसे बच पाएँगे? वेल, हाँ, ये जो स्मॉल एस्ट्रॉइड्स और मीट्रॉइड्स आते हैं ये टूटते तारे के गिरने पर। टूटता तारा ही तो मीट्रॉइड्स एंड एस्ट्रॉइड्स है। सो आपको बोर नहीं करूंगा इसके बारे में बारे बारे बता के। अगले टॉपिक में जाते हैं। आपने कभी छह पूंछों वाला कॉमेट देखा है? कॉमेट क्या है बताए? मीट्रॉइड्स और एस्ट्रॉइड्स जैसे ही छोटे छोटे पत्थर होते हैं। कॉमेट्स को देखा है आपने कभी?
हाँ देखा ही होगा यूट्यूब में सब। सो ये कोमेट के तो वैसे ओनली वन बिग टेल होता है। वो टेल को क्या होता है पता है? वो टेल असली में जब वो सूरज के ऑर्बिट करता है वो कोमेट, तो वो आइस पिघल के गैस बनता है, वो किलोमीटर्स एक्सटेंड होने वाला वो टेल। पर आपने कभी छह पूंछों वाला कॉमेट देखा है? ये सुनने में तो वेल इम्पॉसिबल लगता होगा, पर ये पॉसिबल है भाई, हमारे यूनिवर्स में सब कुछ पॉसिबल है। वेल ये कैसे हुआ पता है आपको? नासा ने ये रिसर्च करके बताया कि ये हुआ ऐसे कि वो कॉमेट असल में एक नहीं था, वो कि छः छः कॉमेट था वो, जो एक साथ ऐसे ज्वाइन होके देखने में आ रहा था, इसलिए उसके छह पूंछ है। भाई बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आपने सोचा नहीं होगा, नहीं ही होगा उसके पीछे का रीज़न। सब दूसरे मिस्ट्री पर जाते हैं। आपको पता है हमारे सोलर सिस्टम में कितने एस्ट्रॉइड्स, मीट्रॉइड्स, कोमेट्स हो सकते हैं? वेल, दोस्तों ये तो अनकाउंटेबल है, पर भी अगर हम गेस करें तो कुछ स्पेस एजेंसीज ने बोला है कि there is one billion hundred lakhs, but there is not a countable amount of these rocks in our solar system. आप सोच रहे होंगे ये रॉक्स कहाँ से आते हैं? वेल ये एस्ट्रॉइड्स, मीट्रॉइड्स सब एस्ट्रॉइड बेल्ट से आते हैं। What is asteroid belt? आपको प्लैनेट्स पता ही होगा, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. So पहले चार ग्रह that is Mercury, Venus, Earth and Mars. उसके बाद गैस जाइंट्स आते हैं। मार्स के बाद गैस जाइंट से डिवाइड करने वाला एक बेल्ट होता है जिसमें एस्ट्रॉइड्स होते हैं, इसलिए हम उसे एस्ट्रॉइड बेल्ट कहते हैं। और हमारे सोलर सिस्टम के पार एक बेल्ट है, वो हमारे सोलर सिस्टम को चारों ओर घेरता है और हमारे सोलर सिस्टम को प्रोटेक्ट करता है। वो कौन सा पता है? That is the Kuiper belt. वो हमारे सूरज से 33 टू 55 AU की दूरी में है। AU means astronomical union. 1 AU means 150 million kilometres. तो आप सोचिए वो कितना दूर होगा। सो एक क्यूपियर बेल्ट में कुछ लोग विश्वास करते हैं कि हमारा प्लूटो होता है। चलो हमारा टॉपिक तो वो नहीं है, फिर हम उसके बारे में क्यों डिस्कस करते हैं, उसके बारे में मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, वो तो फिर की बात है, अभी की बात सोचो।
हाँ हम कहा थे हाँ एस्ट्रॉयड बेल्ट मीट्रॉइड्स के साथ। सो, आज इस वीडियो में बस इतना ही। मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा। अब मैं चैप्टर टू से अगली वीडियो में आऊँगा। भाई मेरे चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाना, लाइक भी कर देना इस वीडियो के लिए। Bye bye.